Hello learners, welcome to our channel EDUWIZ PAWAN. I hope आप लोग सभी का अच्छे होंगे। आज का हम लोग का टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, जैसा कि आप लोग स्क्रीन में देख रहे होंगे, it is letter to the editor. Okay, ये एक एडिटोरियल लेटर है। क्वेश्चन आप लोगों का इस प्रकार से रह सकता है, <clears throat> you are Pawan oblique Kalpana of Ranchi, write a letter to the editor the Hindustan Times Ranchi, focusing on the increased thefts and robberies in your city and suggesting some useful measures. Okay, तो, अ, क्वेश्चन में मे भी आप लोगों का नाम दिया भी जा सकता है या नहीं भी दिया जा सकता है। यदि आप लोगों का क्वेश्चन में नेम मेंशन रहेगा, ठीक है, then you have to mention the same, तो आप लोगों को वही नाम लिखना है, ठीक है। यदि आप बॉय हो तो पवन, गर्ल हो तो कल्पना, ठीक है, या फिर नाम नहीं भी रह सकता है, देन यू मे फ्री, तब फिर आप फ्री हो। ओके, और, अ, ये जो क्वेश्चन है आज का, ये इक्वली इंपॉर्टेंट होने वाला है आप लोगों का इलेवन क्लास के लिए भी और ट्वेल्थ क्लास के लिए भी, कोर्स से रिलेटेड, ठीक है। एडिटोरियल लेटर एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। ओके, तो आइए शुरू करते हैं लेटर, ठीक है। सब्जेक्ट आप लोगों को समझ में आ गया होगा, focusing on the increased thefts and robberies, यानी चोरी डकैती जो है आप लोगों के शहर में बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, दैट मीन्स क्राइम से रिलेटेड, ठीक है। क-, अ, कोई भी सब्जेक्ट मैटर हो सकता है, रॉबरीज, थेफ्ट्स यहाँ तो मेंशन किया हुआ ही है, ठीक है। या फिर आप लोगों का मान लीजिए क्वेश्चन में दिया रहेगा क्राइम से रिलेटेड, ठीक है, <clears throat> तो उसमें भी सेम मॉडल जारी होगा। और ये मैं लेट-, एडिटोरियल लेटर इसलिए भी आप लोगों को आज, अ, बताना चाह रहा हूँ क्योंकि एक ले-, अ, एडिटोरियल लेटर आप लोगों का क्वेश्चन पूछेगा ही, और इस पैटर्न पर आप लोग फॉलो कर सकते हैं चाहे कोई भी सब्जेक्ट मैटर आप लोगों को पूछे। तो आज का हम लोग का एक इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट मैटर है थेफ्ट्स, रॉबरीज या क्राइम से रिलेटेड। ओके, लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले आप लोगों को क्या करना पड़-, पड़ेगा, ठीक है, आप लोगों को अपना एड्रेस देना है, ठीक है। रांची का 21 Ganesh Nagar, Lowadih, Ranchi. Then mention the date eight February 2024, ठीक है। डेट का फॉर्मेट यही रखिएगा। उसके बाद आपको लेटर किसको लिखना है, एडिटर को लिखना है, द एडिटर लिख दिया। उसके बाद कहाँ का ये एडिटर है, <clears throat> हिंदुस्तान टाइम्स, ठीक है। तो हमने न्यूज़पेपर का नाम दे दिया द हिंदुस्तान टाइम्स, कहाँ है, Ranchi. Okay, then our subject, subject क्या है, increase in crime rate in the city, ठीक है। आई होप यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। कोई भी आप लोगों का एडिटोरियल लेटर पूछेगा, ठीक है, आप लोगों को यही फॉर्मेट रखना है, सिर्फ यहाँ पर जो आप लोगों का सब्जेक्ट मेंशन किया हुआ है ये खाली चेंज होगा, ठीक है। सिर्फ सब्जेक्ट में चेंजेस आएगा, बाकी ये फॉर्मेट इसी प्रकार से रहेगा, ठीक है। यहाँ पर न्यूज़पेपर का नाम बदल दीजिएगा यदि क्वेश्चन में दूसरा न्यूज़पेपर का नाम रहेगा, या फिर आप लोगों का एड्रेस दूसरा दिया रहेगा तो दूसरा डाल दीजिएगा, ठीक है, नहीं तो आप लोगों को इसी को रहने दीजिएगा। ओके, अब फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, सब्जेक्ट हो गया, उसके बाद सर।
क्या बोल रहे हो? Through the columns of your esteemed newspaper, ठीक है, I wish to draw the attention of the concerned authorities towards the increasing cases of thefts and robberies in my city. ठीक है, एडिटोरियल लेटर लिखने का ये चीज़ है कि इस पैटर्न पर आप लोग लिखिएगा कि सबसे पहले जैसे ही आप लोग शुरू करते हैं तो जो आप लोगों का सब्जेक्ट है, ठीक है, through the columns of your esteemed newspaper, ऐसा करने के बाद सब्जेक्ट को मेंशन कर दीजिएगा जैसा हमने किया thefts and robberies in my city. और उसके बाद क्या कीजिएगा, उस सब्जेक्ट से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स है उसको नेक्स्ट पैराग्राफ में डालिएगा। और उसके बाद फिर एडिटोरियल लेटर में कई बार क्या होता है, आप लोगों को कुछ सुझाव भी मांगे जाते हैं, ठीक है, तो इस प्रकार से लास्ट पैराग्राफ में आप लोग कुछ सुझाव भी दे दीजिएगा। ओके, ठीक है, ये एडिटोरियल लेटर देखने में आप लोगों को काफ़ी लंबा लग रहा होगा, लेकिन मैं इसका उपाय भी बताऊंगा कि आप लोगों को आखिर करना क्या है और ये क्यों इतना लंबा है। ओके, तो शुरू करते हैं। क्या बोल रहे हो आप? Through the columns of your esteemed paper, ठीक है, आपके विख्यात न्यूज़पेपर के माध्यम से I wish to draw the attention, ठीक है, मैं अटेंशन यानी ध्यान आकृष्ट कराना चाहता हूँ किसका, कंसर्न्ड अथॉरिटीज़ का, संबंधित अधिकारियों का, किस ओर, towards the increasing cases of, increasing यानी वृद्धि, क्या चीज़ में, थेफ्ट्स एंड रॉबरीज, चोरी डकैती में, in my city. Hardly a day passes when such cases do not occur, ठीक है, हाँ, मतलब शायद ही कोई दिन ऐसा गुजरा हो जब इस प्रकार का चोरी डकैती मर्डर इस प्रकार का केस जो है ना हुआ। ये हमने इंट्रोडक्शन दे दिया, अब हम लोग पूरा प्रॉब्लम बता रहे हैं नेक्स्ट पैराग्राफ में, ठीक है। क्या बता रहे हैं हम, the frequent and repeated, frequent और रिपीटेड दैट मीन्स बार बार लगातार, थेफ्ट्स चोरी, रॉबरीज डकैती, मर्डर्स, रेप्स, पिक पॉकेटिंग यानी पॉकेट जो मार लेता है, ड्रग एब्यूज, ठीक है, ड्रग्स का धंधा, इलीगल ट्रैफिकिंग, ठीक है, स्मगलिंग, थेफ्ट ऑफ व्हीकल्स, गाड़ी वाहन का चोरी, ये सब have made the common citizens to have sleepless night and restless days. इससे क्या होता है, ये इतने सारे प्रॉब्लम्स जो हैं, thefts, robberies, murders, rapes, pick pocketing, drug abuse, illegal trafficking, smuggling, theft of vehicles, इन सारी चीज़ों ने क्या किया है, लोगों का, सिटीजन्स का स्लीपलेस नाइट यानी रात जो है वे मतलब बिना नींद का गुजारते हैं, और रेस्टलेस डे, यहाँ तक दिन में भी आराम नहीं कर पाते हैं। ओके, फिर आगे क्या बोलते हो, people feel terrified and insecure, लोग जो है एकदम डरे हुए और असुरक्षित महसूस करते हैं। There have been cases when house owners have been brutally beaten up, बहुत सारे ऐसे केसेस भी देखने गए हैं जब ये चोरी डकैती करने आ गए और घर में कोई मिल गया तो उन लोगों को have been brutally beaten up, बहुत बुरी तरह से मारा पीटा जाता है, ठीक है।
इवन मर्डर भी कर दिया जाता है कई बार तो। Also most of the cases take place during the day time, और इसमें भी अधिकांशतः आप देखिएगा ये चोरी वाले जो केसेस हैं, डकैती वाले, मर्डर वाले या जो भी केसेस हैं, मैक्सिमम देखिएगा डे टाइम में ही अंजाम दिए जाते हैं, ठीक है। When housewives are alone in the house, क्योंकि चोरों को भी पता है, ठीक है, क्या कि, अ, दोपहर के टाइम में, दिन के टाइम में व्यक्ति जो है, पुरुष जो है वो अपने काम से निकल गया, अपने ऑफिस चला गया या जो जहाँ चला गया अपने काम धंधा में, रोजी रोजगार में, और घर में गृहिणी है, महिला है, वाइफ है, ये सब है, तो उन लोगों का जो, अ, मतलब आसानी से ये लोग काम को अंजाम दे सकते हैं। There seems to be no law and order in the city, और ऐसा प्रतीत होता है कि शहर में लॉ एंड ऑर्डर यानी नियम कानून, ठीक है, ये सब का कोई नामो निशान नहीं है। The old people in the houses are easy victims of these criminals, और इन क्रिमिनल्स का घर में रहने वाले जो बूढ़े लोग हैं, माँ बाप लोग हैं, ये लोग आसानी से शिकार बन जाते हैं। Gambling dens operate openly, gambling dens यानी जुआ खाना, ठीक है, अड्डाबाजी जहाँ होता है, वैसे ही एकदम ऑपरेट किए जाते हैं, एकदम ओपनली, खुलेआम ये सब चल रहे हैं। सेल ऑफ इलिसिट लिकर यानी अवैध शराब, इलिसिट लिक्वर मीन्स अवैध शराब का बिक्री, sale has become a flourishing trade, एकदम फलता फूलता बिजनेस बन गया है, ठीक है, जहाँ देखो एकदम अवैध शराब की बिक्री हो रही है, ठीक है। Recently there has been a great increase in the cases of chain snatching, ये तो केस किसी से छुपा नहीं होगा, ठीक है, आए दिन आप लोग देखोगे न्यूज़पेपर में कहीं ना कहीं ये खबर चेन स्नैचिंग की ज़रूर रहती है कि आज इस रोड में हो गया, आज इस जगह हो गया, आज इस मार्केट में हो गया, ऐसा करके चेन छीना, पर्स छीना वगैरह। Women feel insecure, chain snatching माने चेन छीनतई, okay. Women feel insecure out of their houses, और महिलाएँ जो हैं अपने घर से बाहर काफ़ी असुरक्षित महसूस करती हैं। इन दिस वे, और इस प्रकार से the city has become a haven for criminals, इस प्रकार से हम लोग देख रहे हैं कि हम लोगों का जो शहर है, ये जो सिटी है, ये क्रिमिनल लोगों के लिए स्वर्ग बन गया है, ठीक है। The graph rate of crime is increasing, ठीक है, और इंक्रीजिंग, अ, क्राइम का जो ग्राफ रेट है, ठीक है, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, ओके। अब क्या करेंगे, ये हमने प्रॉब्लम्स बता दिया। अब हम लोगों को जैसा कि क्वेश्चन में आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है, क्या बोल रहा है क्वेश्चन में यहाँ पर, some useful, uh, suggesting some useful measures, यानी कुछ उपयोगी आप लोगों को उपाय कदम भी बताने हैं, तो उसी से रिलेटेड अभी हम लोग कुछ उपाय कदम वगैरह भी बताएँगे नेक्स्ट पैराग्राफ में। अ, क्राइम इज इंक्रीजिंग, यहाँ पर these social crimes can be minimized if not at all एलिमिनेटेड। एलिमिनेटेड मतलब पूरा एकदम ख़त्म करना, जड़ से उखाड़ फेंकना। तो इस प्रकार के जो सोशल क्राइम्स है इसको हम लोग मिनिमाइज़ कर सकते हैं। मिनिमाइज़ मतलब क्या, कमी, ठीक है, इसमें हम लोग कमी ला सकते हैं यदि हम लोग इसे पूरी तरह से ख़त्म नहीं कर सकते हैं तो। If the police is alert, यदि पुलिस अलर्ट रहे तो, ठीक है। Police rounds can be increased, police की जो गश्ती होती है, आप लोग देखोगे पेट्रोलिंग कार में पुलिस गश्त लगाती है, इसके राउंड अप को बढ़ाना होगा। एंड साथ ही साथ police check post can be set up at the crucial positions. साथ ही साथ देखोगे आ, कुछ ऐसे पोजीशंस होते हैं, कुछ ऐसी जगहें होती हैं जहां पर इस प्रकार से चोरी, डकैती, लूटमार, छिनतई, मर्डर के केसेस बहुत ज़्यादा मात्रा में होते हैं। तो वैसी जगह पर पुलिस चेक पोस्ट वगैरह या पुलिस चौकीज वगैरह, पुलिस पिकेट वगैरह बैठाने चाहिए, सेटअप किए जाने चाहिए, ठीक है। Most of the crime activities were increasing due to poverty, unemployment, lack of moral education and proper upbringing. अब क्योंकि हम लोगों को उपाय भी बता रहा है तो हमें सबसे पहले तो ये जानना पड़ेगा कि आखिर ज़्यादा रीज़न क्या है इन सारी एक्टिविटीज़ और क्राइम्स का, ठीक है। तो most of the crimes activities were increasing due to poverty, ये सबसे बड़ा मुद्दा गरीबी, ठीक है, गरीबी है इसके पीछे। दूसरा है अनएम्प्लॉयमेंट यानी बेरोजगारी। तीसरा हम लोग बता रहे हैं लैक ऑफ मोरल एडुकेशन, ठीक है, यानी नैतिक शिक्षा की कमी, एंड प्रॉपर अपब्रिंगिंग यानी सही से लालन पालन या परवरिश जिसको बोलते हैं, शिक्षा दीक्षा न होना, ये सब मुख्य कारण है, ठीक है। एक बार फिर से दोहरा दे रहे हैं, पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट, मॉरल एडुकेशन की कमी और सही तरीके से लालन पालन नहीं किया जाना। In the present system of education, अभी का हम लोग यदि प्रेजेंट एजुकेशन सिस्टम को देख लें तो moral education finds no place. तो कहीं भी देखिएगा आप लोग मोरल एजुकेशन का कोई स्थान नहीं दिया जाता है, सिर्फ जो मेन सब्जेक्ट्स होते हैं मैथ, साइंस, हिंदी, इंग्लिश, इस पर ही फोकस किया जाता है। जबकि स्कूल में एक पीरियड तो आप लोगों का कम से कम सप्ताह में एक दिन मोरल एजुकेशन का होना ही चाहिए। और ऐसा नहीं होने से क्या होता है, and the youths often go astray from their path. जो युवा हैं, यूथ हैं, ये क्या होते हैं, अपने पाथ से यानी रास्ते से भटक जाते हैं और गलत रास्ते यानी जुआ, शराब, ये सब के रास्ते पे चले जाते हैं और यही लोग आगे चलकर क्या करते हैं, क्राइम करते हैं। ओके, ये हो गया। In this regard it is the sacred duty, और इस संबंध में ये एक बहुत ही बड़ी जिम्मेवारी है, बहुत ही एकदम धर्म की तरह ड्यूटी है क्या सोसाइटी का, एकेडमिशियंस का, शिक्षाविद लोग या जो एजुकेशनिस्ट हैं, शिक्षा प्रदान करने वाले हैं, क्या to devise such steps that may lessen the increasing state of crimes, कि इस प्रकार के स्टेप्स को उठाया जाए, यानी जो मॉरल एजुकेशन है इसकी शिक्षा दी जाए ताकि जो crime रेट है, जो क्राइम की स्थिति है अभी हमारे सोसाइटी में, उसको लेसन यानी कम किया जा सके। बाय सच एक्ट्स, और इस प्रकार की गतिविधियों से, कार्यों से, the confidence of the people will be restored. इस प्रकार की गतिविधियों से हम लोग लोगों के विश्वास को जीत सकते हैं, नहीं तो लोगों का विश्वास या भरोसा जो है आप बोलिए तो गवर्नमेंट पर से या फिर बोलिए तो आपका पुलिस पर से एकदम उठ जाएगा, ठीक है। मतलब नियम कानून लॉ ये सब का कोई वैल्यू नहीं रह जाएगा। लास्ट में आप लोग क्या कीजिएगा, देखिएगा आपने साइन किया है योर्स ट्रूली, और नीचे में जो है आप लोग अपना नेम मेंशन कर दीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चन में क्या नाम है, पवन, ठीक है, तो आप लोगों को सेम नेम मेंशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप लोग देखिएगा इस प्रकार से मैंने जैसे बताया, ये यदि आप लोगों को लंबा लग रहा है <clears throat> तो आप लोग क्या कर सकते हैं, स्टार्टिंग तो सबसे पहले आप लोगों को ये वाला फॉर्मेट तो एकदम डालना ही पड़ेगा, उसके बाद फिर ये इंट्रोडक्शन भी देना ही पड़ेगा, उसके बाद जो प्रॉब्लम्स हैं इसको भी डालना ही पड़ेगा, ठीक है। ये प्रॉब्लम्स हमने बता दिया। अब जो मेजर्स हैं यानी जो उपाय हैं इस पे हम लोग थोड़ी छटनी कर सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर हम लोग पुलिस वाला जो लिखे हैं, police alert, police rounds can be increase, police check post can be set up at the crucial position. उसके बाद लास्ट वाला, by such acts the confidence of the people will be restored, yours truly PAWAN, ठीक है। इतना करके भी आप लोग लिख सकते हैं। बीच का ये जो पोर्शन है इसको आप लोग साइड कर सकते हैं, ठीक है। या फिर आप लोग पुलिस वाले को हटा दीजिएगा और इसको लिख लीजिएगा, होने से भी चलेगा, ठीक है। मतलब दोनों में से पुलिस वाला और ये एजुकेशन सिस्टम दो पॉइंट हमने दिया है कि उपाय में, तो दोनों में से कोई आप लोग कोई एक को डाल सकते हैं, ठीक है। और यदि वर्ड लिमिट्स नहीं है, वर्ड लिमिट नहीं दिया हुआ है, generally one hundred to one fifty words या वन एट्टी वर्ड्स ऐसे दिया रहता है, वर्ड लिमिट्स नहीं है, तब फिर यू मे फ्री आप लोग पूरा डाल सकते हैं, ठीक है, जो कि एकदम अप्रोप्रिएट हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है। इसलिए ये थोड़ा लंबा बनाया गया है ताकि आप लोग भूल भी जाएं तो आप लोगों से कुछ भी मिस नहीं हो, ओके। हमने लगभग लगभग सारी परेशानियों प्रॉब्लम्स को डाला गया हमारे द्वारा और फिर उसके उपाय भी बताए गए, ठीक है। आई होप आप लोगों को ये लेटर आज का समझ में आ गया होगा, ठीक है। Letter to the editor, Hindustan Times, Ranchi, focusing on the increased thefts and robberies in your city and suggesting some useful methods, measures. Okay. So learners, please stay connected with our channel EDUWIZ PAWAN and please like, share, subscribe our channel. Thank you.